All right friends, welcome to BPSC basics. ठीक है, तो ये इंडियन एक्सप्रेस का ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर का Newspaper है, मतलब आज का है। ठीक है, तो बेसिकली क्या है कि हम लोग Newspaper पढ़ते हैं और Newspaper पढ़ने का ऑब्जेक्टिव जो है वो हमने Newspaper वाले दो वीडियो में दो पार्ट में उसको कवर किया कि Newspaper क्यों पढ़ना है, बीपीएससी में इसका क्या इंपॉर्टेंस है और फॉर that matter UPSC में क्या इंपॉर्टेंस है, कैसे पढ़ना है, चीज़ों को कैसे समझना है। अगर आप बिगिनर हैं तो Newspaper कैसे पढ़ना है और अगर आप तो एक दो साल से तैयारी कर रहे हैं तो कैसे पढ़ना है, ये सब कुछ डिटेल में डिस्कस किया गया है। अब एक चीज़ क्या है यहाँ पे देखिए, जैसे जनरली हम लोग Newspaper पढ़ते हैं तो बहुत hard and fast rule follow करते हैं कि नहीं भाई सिर्फ आर्टिकल्स ही पढ़ना है या बाकी चीज़ पढ़ना है। तो मेरा कहना है कि जैसे इस तरह की चीज़ें आएँ, ठीक है, तो ये इक्वालिटी को प्रमोट करता है। Matter of pride, participant rejoicing and cheer at the queer pride parade in New Delhi. ठीक है, न्यू दिल्ली में क्वीर प्राइड हो रहा है तो L G B T Q community से हैं और इनका प्राइड परेड हो रहा है। प्राइड परेड कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे ये इसराइल में होता था, ठीक है, कि वहाँ पे जो L G B T Q community के पीपल होते हैं तो वो प्राइड परेड निकालते थे कि we are also having pride on our gender identity which we assign to our self. ठीक है, हमारा जो भी जेंडर आइडेंटिटी है हम उसके साथ खुश हैं। ठीक है, आप हम पे थोप नहीं सकते। बाइनरी जेंडर आइडेंटिटी जो होता है कि या तो आप मेल हैं या फीमेल हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं हो सकता है। हमारा जो, हमारा अंदर से जो हमारी आवाज़ आ रही है, जो हमारी इच्छा है, तो हम उसको लेके प्राइड महसूस करेंगे, सोशल स्टिग्मा हम नहीं महसूस करेंगे। ठीक है, आप हमें डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हमसे। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ों को ना जब हम ऐसे लिखेंगे तो उसमें बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आज प्रकाश पर्व है, ठीक है, गुरु नानक देव जी की जयंती है। तो इस पे क्या होता है ना कि देखिए इस तरह का एडवर्टेरियल होता है कि जैसे कोई कंपनी वाले हैं तो वो अपना कंपनी का भी एडवर्टीजमेंट हो जाता है और प्रकाश पर्व के आ, के लिए थोड़ा सा मतलब एक तरह से कह सकते हैं आपके एडिटोरियल टाइप का थोड़ा कहानी लिख दिया जाता है। तो इस तरह की चीज़ को भी पढ़ना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि इससे देखिए एक तो क्या आपको गुरु नानक देव जी के बारे में पता चल जाएगा, बहुत शॉर्ट में यहाँ पे आपको उनके बारे में कहानी पता चल जाएगा। इससे क्या होगा कि जब आप ऐसे लिखेंगे ना तो अगेन, ठीक है, ऐसे देखिए बीपीएससी का अगर आप ऐसे देखें तो बारह टॉपिक्स पे ऐसे आया था। ठीक है, अब उन एसेज को अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई उसको लिखने के लिए जो डायमेंशन चाहिए, अगर आपको स्पिरिचुअल डायमेंशन खोलना है, ठीक है, किसी चीज़ को लेके कंपैशन खोलना है कहीं पे, ठीक है, जस्टिस, इक्वालिटी, कम्युनिटी लिविंग खोलना है, तो आप कैसे करेंगे? किसी ना किसी सोशल रिफॉर्मर के बारे में कोट करते हैं। जनरली क्या होता है कि हम जीएस से कोट कर जाते हैं, बट जीएस वाला ना एक, एक लेवल पे जाके मोनोटोनस हो जाता है कि सब वही राजा राम मोहन राय लिखने लगेंगे, है ना, सब जयप्रकाश नारायण लिखने लगेंगे, सब राम मनोहर लोहिया लिखने लगेंगे। तो थोड़ा सा डाइवर्स करना है और जैसे गुरु नानक के बारे में आप लिख सकते हैं, आप बंदा बहादुर के बारे में लिख सकते हैं, आप गुरु गोविंद सिंह के बारे में लिख सकते हैं जिनका कि जन्म पटना में ही हुआ था। उसके बाद फिर आप कृष्ण के बारे में लिख सकते हैं, आप इस्लामिक जो, अ, स्क्रिप्चर है उसमें से जो बेहतरीन चीज़ें हैं उसको लिख सकते हैं, जैन ट्रेडिशन से जो चीज़ें हैं उसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ना जो हमारा जो एसे होगा वो थोड़ा हॉलिस्टिक हो जाएगा। तो इसीलिए मेरा कहना है कि ये एक तो ये आर्टिकल है आज का, और एक और देखिए यहाँ पे डिटेल में है, तो इसको अगर आप पढ़ लें तो काफ़ी, अ, इन्फॉर्मेटिव है और आपको अच्छा लगेगा। जैसे इसको देखिए, देखते हैं, realisation of truth is higher than all else and higher still is truthful living. ठीक है, कितना बढ़िया कोट है कि ट्रुथ को रियलाइज करना is higher than all else. ठीक है, सच्चाई, सत्य, सत्य तक पहुंचना, सत्य को रियलाइज करना is higher than all else. ठीक है, और सच तक जब पहुंच चुके हैं हम, उससे भी बेहतर क्या है? ट्रुथफुल लिविंग। सिर्फ सच्चाई को जानना नहीं, सच्चाई के साथ जीना। ठीक है, तो ये इस कोट का मतलब हुआ। अब आप सोचिए कि अगर ऐसे में आप इस लाइन को लिखते हैं तो कितना इंपैक्टफुल होगा। ठीक है, और वहां पे लिख देना है कि अकॉर्डिंग टू गुरु ग्रंथ साहिब, ठीक है, realisation of truth is higher than all, higher than all else, higher still is truthful living. अब ये ट्रुथ क्या है, इसी ट्रुथ के बारे में गुरु गोविंद साहिब, अ, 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 गुरु नानक देव जी बताते हैं कि ये ट्रुथ क्या है। ठीक है, तो उसके पहले आप यहाँ पे देखिए कि crucial moment in life of Guru Nanak Dev ji, जब वो 18 साल के थे तो उनके पिताजी उनको भेजते हैं, उनके फादर जो थे मेहता कालू, वो उनको भेजते हैं कि जाओ भाई तुम एक्सप्लोर करो दुनिया को और थोड़ा बिजनेस ट्रेड के बारे में सीखो और प्रॉफिट कमाओ। ठीक है, क्यों? क्योंकि प्रॉफिट से प्रोस्पेरिटी आएगा। ठीक है, बिजनेस करेंगे, अच्छा काम करेंगे, प्रोस्पेरिटी आएगा। गुरु नानक देव जी अपने दोस्त भाई मर्दाना के साथ निकल जाते हैं और उनके पास 20 रुपया होता है जिसको इन्वेस्ट करना, उसे पैसा कमाना है उनको। रास्ते में क्या होता है, उनको एक ग्रुप मिलता है जो कि बहुत नीडी होता है, भूखे लोग होते हैं उसमें। तो Guru Nanak realise that helping them was more valuable than any business transaction. उनको जो हेल्प करना है that is more valuable, that is more profitable, that is beyond the notion of profit, that is beyond any kind of profit from any kind of business transaction. ठीक है, इस ग्रुप को हेल्प करना, ठीक है, this is the truth. He declared, helping those in need and sharing with them is more profitable than any business transaction. कितना सिंपल सा लाइन है। Use this in essay. I cannot abandon this true trade opportunity. मैं इस ट्रू ट्रेड अपॉर्चुनिटी को नहीं छोड़ सकता। सच्चा सौदा, ट्रू ट्रेड, ट्रू ट्रेड, ठीक है। गांधी जी का सेवन सिन हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, कि कॉमर्स विदाउट कंसाइंस, ठीक है। तो भाई ये वही चीज है, गांधी जी बाद में आए, गुरु नानक पहले आए थे। तो इन्हीं सब लर्निंग टीचिंग से जो है ना फिर गांधी जी अपना सेवन सिंस देते हैं, ठीक है। Embarked on a journey to assist humanity, और यहाँ से वो उनको समझ में आ जाता है, जो 20 रुपया वो घर से लेके निकले थे और उनको फायदा कमाना था, तो उनको समझ में आ जाता है इस ग्रुप से मिलने के बाद कि सच्चा फायदा कहाँ पे है भाई, असली जो, अ, ट्रू ट्रेड है वो कहाँ पे है, और उसके बाद फिर वो उसमें लग जाते हैं। मतलब embarked on a journey to assist humanity, मानवता की सहायता करने के लिए, मानवता के लिए जीने के लिए, मानवता को अग्रसर आगे करने के लिए, अपने भाई बंधुओं को, अपने आसपास के लोगों को, कम्युनिटी के लोगों को हेल्प करने के लिए। These powerful words convey his philosophy with utmost clarity. क्या? Better to wear the patched coat of a beggar than to amass a wealth by deceitful means. ठीक है, आप फटा हुआ कोट पहनिए, आप एकदम भिखारी की हालत में आ जाइए, ये ज़्यादा बेहतर है रादर देन कि आप गलत तरीके से पैसा कमाएँ। आप सोचिए ऐसे में आएगा कहीं पे ऑनेस्टी के बारे में लिखना है तो this line is very impactful, इसको यूज़ कर सकते हैं। या ये पूरा लाइन भी नहीं याद रहा है तो कुछ इस तरह का लाइन आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं और कह सकते हैं कि भाई इस तरह का रेफरेंस जो है गुरु गुरु ग्रंथ साहिब में दिया हुआ है। Honest living is more valuable than ill gotten wealth. Act of compassion and selflessness, compassion and selflessness that Guru Nanak showed challenge the conventional idea of profit. जो कन्वेंशनल आइडिया ऑफ प्रॉफिट था उसको चैलेंज किया उन्होंने, किस चीज़ से? कंपैशन और सेल्फलेसनेस से। ठीक है, बिजनेस के पीछे हमारा मोटिव क्या होता है कि ढेर सारा रुपया डॉलर कमा लेना है, लेकिन गुरु नानक का क्या था कि रुपया डॉलर तो बहुत छोटी चीज़ है, हम इससे ऊपर का चीज़ कमाएँगे। और वो क्या कमाएँगे? तो ट्रुथ को सीख करेंगे, सच्चाई को ढूंढेंगे और सच्चाई को ढूँढने के बाद उस सच्चाई को आत्मसात करके और उसी के साथ जिएँगे और खुश रहेंगे, है ना। तो कंपैशन एंड सेल्फलेसनेस, सेल्फलेसनेस का मतलब क्या हुआ कि हमेशा सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना, ईगोसेंट्रिक नहीं होना है, ठीक है, कि हम ही हम हैं, ठीक है। कंपैशन का मतलब क्या होता है कि feeling the pain of others and not only feeling the pain of others but try to resolve, try to remove the pain from their life, ठीक है, उनके दुख को दूर करना। जैसे गांधी जी हैं तो भाई सिर्फ वो ये नहीं बोल रहे थे कि देश को आज़ाद कराना है, नेशनल मूवमेंट भी चला रहे थे, उसको लीडरशिप प्रोवाइड करा रहे थे। तो this is act of compassion, ठीक है, कि आप सिर्फ बोल नहीं रहे हैं कि अरे हाँ यार तुम्हारे दुख से हम भी बड़ा दुखी हो गए, तुमको देख के बड़ा तकलीफ होता है, नहीं, सिर्फ ये नहीं बोलना है, तकलीफ होता है और तुम्हारे तकलीफ को दूर करने के लिए हम तुम्हारे साथ हैं और काम करेंगे, दैट इज कॉल्ड कंपैशन, ठीक है। तो ये होना चाहिए। जब घर लौट के आते हैं तो उनके पिताजी, ऑब्वियस सा बात है भाई कि उनका जो आइडिया ऑफ प्रॉफिट था वो अलग था और idea of profit for Guru Nanak was different, तो पिताजी जो है वो तो एकदम, अ, आग बबूला हो गए, ठीक है। लेकिन फिर इनका गुरु नानक जी का कहना था कि भाई रियल ट्रेड यही है, in sharing one's earning with less fortunate which challenge the prevailing norms of the society, कि भाई आप अपना जो अर्निंग है वो लेस फॉर्चुनेट लोगों के साथ शेयर कीजिए, ठीक है, दिस इज रियल ट्रेड। और इसीलिए गुरुद्वारा सच्चा सौदा साहिब जो है वो एस्टेब्लिश किया गया, reminder of Guru Nanak teaching on selfless giving and compassion. Selfless giving and compassion, कहीं भी सेल्फलेस गिविंग कंपैशन ऑनेस्टी का बात आए तो गुरु नानक जी को याद रखना है। अब दूसरा आर्टिकल देखते हैं, इसमें थोड़ा और डिटेल दिया गया है।
सिखिज्म का फिलोसफी के बारे में बताया गया है। हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है बीपीएससी के लिए? देखिए ऐसे में आप क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि सिखिज्म का बिहार से बहुत ज़्यादा गहरा रिलेशन है, ठीक है। पटना साहिब, पटना साहिब जो गुरुद्वारा है, जहाँ पे किनका जन्म हुआ था, सिख के अंतिम गुरु गुरु गोविंद जी, गुरु गोविंद सिंह जी का, ठीक है। तो हमारा बहुत गहरा रिलेशन है सिखिज्म से, तो that's why we should know कम से कम सुपर, सुपरफिशियली कि भाई कि गुरु नानक देव जी का क्या कहना था, गुरु गोविंद साहिब जी का क्या कहना था और सिखिज्म का क्या फिलोसफी है, ठीक है। और फिर इसको यूज भी करना है। तो गुरु नानक जयंती जो है, उनका जो जन्म दिवस है, उसी को गुरु पर्व के रूप में मनाते हैं, प्रकाश पर्व के रूप में मनाते हैं, birth anniversary of Guru Nanak Dev ji. Full moon day के दिन मनाया जाता है कार्तिक महीने में, ठीक है। तो ऑब्वियस सा बात है कि कोई भी इस तरह का पर्व या त्यौहार होता है ना, तो वो ऑस्पिशियस डे में मनाया जाता है, तो फुल मून यानी कि पूर्णिमा के रोज मनाया जाता है, ठीक है। एक ओंकार कॉन्सेप्ट है इनका, वन गॉड, ठीक है। अब आप सोचिए कि राजा राम मोहन, मोहन रॉय के बारे में आप लिखेंगे जब कि, अ, वो उनका कहना था कि मोनोथिज्म, तो मोनोथिज्म राजा राम मोहन रॉय कब बात कर रहे हैं, एटीन ट्वेंटीज़ में बात कर रहे हैं, ठीक है। और गुरु नानक कब बात कर रहे हैं, फोर्टीन हंड्रेड में बात कर रहे हैं। एक ओंकार, एक ही भगवान है, मल्टीपल गॉड्स के पीछे मत भागो, बस ध्यान लगा दो एक भगवान पे, तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। Concept of one god, monotheism है ना, एक ओंकार, एक सतनाम। He forged a spiritual path characterized by principles of क्या, इक्वालिटी, बराबरी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, प्रियम्बल में लिखा हुआ है। फ्रैटर्नल लव, फ्रैटर्निटी हमारे प्रियम्बल में लिखा हुआ है। सेल्फलेस सर्विस हमारा फंडामेंटल ड्यूटी भी है। एंड वर्च्यूज, अच्छी आदतें, अच्छे मोरल्स को अपहोल्ड करना, अच्छे वैल्यूज को अपहोल्ड करना, वर्च्यू होना चाहिए आपके अंदर में। तो देखिए हमारा संविधान है, हमारा प्रियम्बल है, वो भी इंस्पायर्ड है, वो भी यही बात करता है जो यहाँ पे बात की जा रही है। तो कभी अगर कोई इस तरह का ऐसे लिखना हो तो आप इक्वेट कर सकते हैं, डायमेंशंस को खोल सकते हैं कि भाई ये देखिए हमारा संविधान सिर्फ लेटर और वर्ड से लिखा हुआ है किताब नहीं है, उसमें बहुत जो हमारा ट्रेडिशनल इंडियन विजडम है उसको इनकलकेट किया गया है। जैसे बोल दिया जाता है ना कि संविधान जो है हमारा वो पैच वर्क है, वो बोरोड वर्क है, दूसरे जगह से कॉपी कर लिया गया। हालांकि वो लोग मूर्ख हैं, पढ़े लिखे मूर्ख भी हैं और कुछ जो नहीं भी पढ़े हैं वो भी मूर्ख हैं, ठीक है, जो कह देते हैं कि बोरो कर दिया गया है, ठीक। अब इसके बारे में अगर आप पॉलिटी का वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे हमने डिटेल में डिस्कस किया है, बट यहाँ पे सिर्फ हम यही कहना चाहेंगे कि अगर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को आप देखें तो उसको इक्वेट करेंगे और बोलें कि जो हमारा ट्रेडिशनल इंडियन विजडम है, ठीक है, चाहे वो सिखिज्म से आए, चाहे वो जैनिज्म से आए, चाहे वो हिंदुइज्म से आए, चाहे इस्लाम से आए, चाहे बुद्धिज्म से आए, चाहे कहीं से भी आए, ट्राइबल कल्चर से आए, किसी भी कल्चर का जो ट्रेडिशनल विजडम है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एम्बेडेड है और उसको सब्सटैंशिएट करने के लिए, उसको प्रूव करने के लिए आप ये दे सकते हैं।
Life and teaching of Guru Nanak Dev ji, 1469 में इनका जन्म हुआ था, तो याद रखिएगा कि फोर्टीन सेवेंटीज़ के आसपास इनका जन्म हुआ था, 1500 से पहले, ठीक है। अब क्या होता है कि प्रीलिम्स आपसे कंटेम्प्रेरी पूछा जाएगा कि गुरु नानक देव जी किसके कंटेम्प्रेरी थे, तो आपको ये कम से कम याद रहना चाहिए कि गुरु नानक देव जी जो हैं वो 1500 से पहले थे, ठीक है। बाबर इंडिया में कब आया था, तो 1500 से बाद में आया था, ठीक है। तो इस तरह से आपको फिर कबीर और गुरु नानक का एक साथ दे देगा, बोलेगा दोनों कॉन्टेम्प्रेरी हैं कि नहीं है, तो आपको याद रहना चाहिए कि 1500 से पहले गुरु नानक देव, देव जी थे और इन-, इनके बाद जो है फिर कबीर और ना, वो, आ, आ, सूरदास वगैरह हुए, ठीक है। जन्म कहाँ हुआ था? राय भोई की तलवंडी, तलवंडी यानी जो आज के डे में पाकिस्तान में है, और उसी को ननकाना साहिब बोला जाता है जहाँ इनका जन्म हुआ था, ठीक है। वननेस ऑफ गॉड इनका जो टीचिंग है, equality of all human beings, fraternity and importance of selfless service. Guru Nanak Dev ji life was marked by a journey of a spiritual enlightenment and a commitment to social reform. Social reform भी करना है। सोशल रिफॉर्म राजा राम मोहन रॉय कर रहे थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर कर रहे थे, है ना, डी के कार्वे कर रहे थे, नाना प्रकार के इंस्टीट्यूशंस बनाए हैं। जब हम सोशल रिफॉर्म पढ़ते हैं, आप स्पेक्ट्रम बुक पढ़ेंगे तो, और वही सोशल रिफॉर्म देखिए कौन कर रहे थे, गुरु नानक कर रहे थे। वही सोशल रिफॉर्म में पार्टिसिपेशन किसका था, कबीर का था, अपने दोहों के माध्यम से, है ना, कि पहान पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, हथासे बलि पूजू वो चक्की पिस खाए संसार। अगर पत्थर पूजने से भगवान मिलता है तो फिर भाई हमको पहाड़ पूजना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो तो ज़्यादा बड़ा पहाड़ पत्थर है तो बड़ा भगवान मिलेंगे। और उससे बेहतर है कि पत्थर की बनी उस चक्की को पूजें जिससे पीस के गेहूं को और हम लोग आटा खाते हैं, रोटी बनाते हैं, ठीक है, चूल्हे को पूज लें। तो कहने का मतलब एक रैशनलिस्ट अप्रोच था, सोशल रिफॉर्म की बात चल रही थी, अंधविश्वास को खत्म करने की बात थी। तो सोशल रिफॉर्म का जब बात आए तो सिर्फ राजा राम मोहन रॉय से नहीं शुरू करना, उसके पहले वाला भी चीज़ को देखना है, ठीक है। गुरु ग्रंथ साहिब क्या है, सिख के जितने भी गुरु हुए उनका जो भी बोला गया बात था वो इसमें इंश्राइन किया गया है, ठीक है। पवित्र ग्रंथ है, आप कहीं भी गुरुद्वारे में जाएंगे आप तो वहाँ पे देखेंगे जो गुरुद्वारा का जो, आ, जो मेन जो कोर्टयार्ड होता है और वहाँ पे ग्रंथी लोग होते हैं बैठे हुए जो भजन कीर्तन करते रहते हैं, और बीच में गुरु ग्रंथ साहिब रखा होता है, फिर वो पाठ करते हैं उसका, और फिर वो एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है, you can, uh, experience that, uh, spiritualism. किसी भी गुरुद्वारे में आप जाइए आसपास आपको पता चलेगा, ठीक है। और उस, उ-, उसमें जो, अ, गुरु नानक जी का लिखा गया है शब्द है, 900 पोएटिक हाइम्स जो है इनका बोला गया जो बात है वो लिखा गया, उसको शब्द बोला जाता है। शब्द हिंदी में बोलते हैं, शब्द यहाँ पे बोलते हैं। तो ये चीज़ें हैं, ये हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। थ्री क्रोर कोर प्रिंसिपल क्या है कि नाम जपना है, किरत करनी है, वध चखना है, ठीक है। नाम जपना का मतलब क्या है, remembering God and chanting God's name बार बार, जो जैसे हम लोग करते हैं कि जैसे हिंदुइज्म है कि वो शैवाइट लोग करते हैं ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, या किसी भी रिलीजन में जो है कि क्या है, ये एक मेडिटेटिव प्रिंसिपल है, नाम जपना, सेम चीज़ को बार बार दोहराना। उससे क्या होता है ना कि हम मेडिटेटिव ट्रांस में चले जाते हैं, हमें हमारा मेडिटेशन होता है, हमारा फोकस बढ़ता है उससे। This is very scientific thing, ठीक है।
किरत करनी यानी अर्निंग एंड ऑनेस्ट लिविंग। देखिए कोर प्रिंसिपल में किरत करनी, अर्निंग एंड ऑनेस्ट लिविंग। अब है क्या ना कि एग्जाम में जब आप ऑनेस्ट लिविंग लिखेंगे तो अच्छा लगेगा, लेकिन किरत करनी लिख देंगे और इसको बॉक्स कर देंगे तो लगेगा एग्जामिनर को कि हाँ भाई, मतलब जो, जो एग्जामिनी है वो भाई अच्छे से पढ़ के आया है, इतना जानता है, नाम जपना, किरत करनी, वंद चकना और शेयरिंग विथ अदर्स, है ना, शेयरिंग इज केयरिंग, इसलिए बोलते हैं चैनल को भी शेयर कीजिए, ठीक है। Divine spark in every individual irrespective of his social, cultural, economic और रिलीजियस बैकग्राउंड। सोशल रिफॉर्म, पहले क्या होता था कि जो स्पिरिचुअल ग्रंथ है वो कुछ ही सेक्शन ऑफ सोसाइटी पढ़ सकते हैं, विमेन को नहीं पढ़ने दिया जाता था, शूद्र, अ, आउटकास्ट पीपल को नहीं पढ़ने दिया जाता था, so called Shudra and so called, uh, so called outcast people, ठीक है। बट यहीं से रिलीजियस रिफॉर्म शुरू होता है। जब ये समाज हमारा सड़ने लगता है तो उसी समाज से कुछ लोग निकलते हैं रिफॉर्म करने के लिए, और one of them was Guru Nanak Dev ji. उन्होंने क्या बोला कि डिवाइन स्पार्क जो है ना वो हर इंडिविजुअल के अंदर होता है, उसका किसी भी जाति, किसी भी धर्म, किसी भी मजहब, किसी भी इकोनॉमिक क्लास, किसी भी क्रीड, किसी भी प्लेस ऑफ बर्थ से कोई मतलब नहीं है, है ना। Every individual have the right to find the divine spark which is sparkling in their heart, ठीक है। सरबत दा भला यानी वेलफेयर ऑफ ऑल। तो वेलफेयर ऑफ ऑल तो हमारा क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन देखिए, वेलफेयरिस्ट हमारा पूरा पॉलिटिकल सिस्टम जो है, तभी तो एमएसपी की बात होती है, है ना। वेलफेयरिस्ट है तभी तो प्रधानमंत्री किसान योजना है, वेलफेयरिस्ट है तभी तो उज्ज्वला स्कीम के तहत सिलेंडर मिलता है। तो वेलफेयर फॉर ऑल, तो सरबत दा भला, ठीक है। तो ये भी कॉन्सेप्ट देख लीजिए, आप कि, किसी भी तरह से रिलेट कर सकते हैं। जैसे मेरे दिमाग में अभी ये आ रहा तो हम इस तरह से रिलेट कर रहे हैं, आप अपने हिसाब से जो भी आपने पढ़ा है ना उससे रिलेट कर सकते हैं। Please use this things in essay and you will get very good marks, ठीक है। Common good, boundaries of caste, creed, nationality, ये सब सब कोई मायने मतलब नहीं रखता। Common good, welfare of humanity, universal truth की बात करते हैं। ट्रुथ वो नहीं जो हाफ ट्रुथ हो, ट्रुथ वो नहीं जो हाफ बेक ट्रुथ है। कह रहे नहीं नहीं बस यही कि इंडिया, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, ये वो फलाना डेम का ईस्ट वेस्ट, नहीं भाई, ट्रुथ ये नहीं है। ट्रुथ का मतलब क्या होता है? ट्रुथ का मतलब होता है यूनिवर्सल ट्रुथ। यूनिवर्सल ट्रुथ का मतलब जो हर समय सही है, जो हर जगह सही है, जो 500 साल पहले भी सही था, 500 साल बाद भी सही रहेगा, जो अमेरिका में भी सही है, जो इंडिया में भी सही है, जो पाकिस्तान में भी सही है। अब आप बताइए ये ट्रुथ क्या होगा? ये ट्रुथ है जस्टिस, न्याय मिलना चाहिए, which is due to you. ये ट्रुथ क्या है? इक्वालिटी, कि हम लोग सब इक्वल हैं, इक्वल पैदा हुए हैं, we are all homo sapiens. ये ट्रुथ क्या है? ऑनेस्टी, कि सही से काम करो भाई, ईमानदारी से काम करो, ईमानदारी से पैसा कमाओ, ईमानदारी से घर चलाओ। इसका मतलब क्या है? यूनिवर्सल ट्रुथ का मतलब शेयर करना, दूसरों का केयर करना। This is the truth. अगर होमोसेपियंस जो शुरू में इवोल्यूशन हुआ एक दूसरे का केयर नहीं करता, तो क्या आज हम दुनिया में जो साढ़े आठ सौ करोड़ हो गए हैं वो हो पाते? नहीं हो पाते। हम भी तो क्या थे, बाकी जितने एनिमल्स हैं तो उसी एनिमल्स के तरह हम भी एक एनिमल थे, एक स्पीसीज थे। But this was the common effort, this was the common enterprise of Homo sapiens species कि आज हम दुनिया को एक तरह से कब्जा कर लिया हमने, और उसके बाद हमने बहुत सारी गलत कामें भी की हैं, जंगल काट दिया और ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इसलिए कॉमन गुड, कॉमन एस्पिरेशन, ये सब कुछ बहुत ज़रूरी है। Promoting universal values of compassion, humility and social justice. Social justice देखिए आ गया, सोशल जस्टिस हमारे डीपीएसपी में है, ठीक है। सोशल जस्टिस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के डीपीएसपी में लिखा गया है। कंपैशन होना ही चाहिए। तो ये चीज़ें, चीज़ों को रिलेट करना है। तो I hope कि मैं जो पॉइंट आपको बोलना चाह रहा था वो आपको अच्छा लगा होगा। और इसके बाद ये एक, अ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। So please subscribe this channel and share with your friends. Thank you.